समाजबारी पार्टी जिन्दा बाग गोशी उप चुनाव दोनों ही पार्टीओं के लिए साखखा चुनाव बन गया था किसी भी हालत में BJP इस चुनाव को जीतना चाह रही थी उसने दाराज शींग को इस चुनाव में मैदान में उतारने के बाद अपने बड़े बड़े मंत्रियों की फोजी मैदान में उतार दी चुनाव पिर चाहर के लिए दूसरी तरफ संजय निसाद ओपी राजबर पूरी ताल ठोक करके गोशी में डटे हुए थे पूसरी तरफ ओपी राजबर ने अपनी मर्यादा लांग दी अकलेष चाहद खिपालयादव को क्या कुछ नहीं बोला थोने अकलेष चाहदव को शेपई बेज करके बोला कि मैं एक बाप की औलाद नहीं कर शेपई नहीं बेज दिया का जवाब गोशी की जनता ने दिया है और आरताइक को जो मतगरना हुई उसके बाद उपी राजवर कहीं दिखाई नहीं दिये गोशी के आसपास पत्रकार उन्हें डूनते रहे लेकिन वो कहीं भी दिखाई नहीं दिये अरा सिंग तो बात करने के लिए राजी भी नहीं हुए और शिपकर के कमरे में बैटे हुए थे जैसे तैसे पत्रकार ने ढूना लेकिन वो बात करने के लिए तयार नहीं तो इससे ये थावित होता है कि शुपाल यादव की यह रड़नी थी है उसके सामने अच्छे-च्छे मंतरी और उफ मुख मंतरी और मुख मंतरी दराइशा ही हो जाते हैं युकि शुपाल यादव ने जिस प्रकार से मैंपुरी में शपा को जड़ाया उसके बाद घोशी में चाल चली उससे सारी बीजेपी चित हो गई बीजेपी के दस मंतरी दो उफ मुख मंतरी और खुद मुख मंतरी ने वहाँ जाकर पिरचार किया दर राद भाँ पड़े रहे मंतरी लेकर कुछ नहीं हो पाया अकेले शुपाल यादा मैदान में जैसे डटे जैसे उन्होंने वहाँ अपना पूरा फोकस उसी चुनाव में लगा दिया उसके बाद जो फड़डा में वो शवी के सामने है 63,000 से सुदाकर शिंग जीते हैं शपा ने बहुत बड़े अंदर से बीजेपी को हराया यहां से एक यह और शाबत होता है कि बड़वले मंतरी बड़वले नेता किशी जनता पर कोई प्रवाव नहीं छोड़ पाते हैं अगर आप जनता से कनेक्ट रहें जनता के लिए काम करेंगे तो आप पो जनता हमेशा जिताएगी आपके बोलने से कुछ नहीं होता जब तक जनता से आप कनेक्ट नहीं हो पाएंगे जनता के लिए काम नहीं करेंगे तब तक ऐसा कुछ नहीं होता